ग्रामीण में इन दिनों गोवंश प्रजाति के मवेशियों की तस्करी का प्रमाण काफी बढ़ गया है। पुलिस भी रोजाना कार्रवाई कर आरोपियों को हिरासत में लेकर मवेशियों को छुड़वा रही है। इसी क्रम में जिले के मौदा और बोरी पुलिस थाना अंतर्गत दो जगह पर कार्रवाई कर पुलिस ने 50 मवेशियों को रिहा कर चार आरोपियों को गिरफ्तार कर इनके पास से वाहन सहित कुल 16 लाख का माल भी जब्त किया। प्राप्त जानकारी के अनुसार पहली कार्रवाई में बोरी पुलिस को पेट्रोलिंग के दौरान गुप्त जानकारी मिली कि कुछ लोग ट्रक में गोवंश प्रजाति के मवेशियों की तस्करी कर रहे हैं। सूचना के आधार पर पुलिस ने बोरी के वाई पॉइंट पर नाकाबंदी कर ट्रक को रोकने का प्रयास किया, लेकिन पुलिस को देखकर चालक ने ट्रक बोरखेड़ी की ओर ले जाने लगा। पुलिस ने उसका पीछा कर ट्रक को पकड़ा और उसकी तलाशी ली। पुलिस को ट्रे में 24 बैल रस्सी से बांधे नजर आए। इन बैलों की कीमत करीब दो लाख चालीस हजार बताई जा रही है। इनमें से एक बैल की मौत हो चुकी थी। इस मामले में पुलिस ने आरोपी शेख मोहसिन मोबीन कुरैशी टेकानाका नागपुर, मोहम्मद रफीक खान, अब्दुल रशीद खान और सद्दाम शेख भाजी मंडी कामठी और फिरोज नामक युवक को गिरफ्तार किया। पुलिस ने इस कार्रवाई में वाहन सहित कुल सात लाख चालीस हजार का माल जब्त किया। दूसरी कार्रवाई में मौदा पुलिस ने रबीड़ीवाला पॉइंट पर आयशर ट्रक को रोककर उसकी तलाशी ली। तलाशी में पुलिस को कुल 26 गौवंश प्रजाति के जानवर बड़ी क्रूरता से बांधे नजर आए। इन जानवरों की कीमत करीब दो लाख साठ हजार रुपए बताई जा रही है। पुलिस ने सभी जानवरों को समीप के गौशाला में छोड़कर ट्रक समेत कुल आठ लाख साठ हजार का माल जब्त कर लिया। इस कार्रवाई में मौदा पुलिस ने आरोपी उमेश चेतराम देवड़ा यशोधरा नगर नागपुर निवासी को गिरफ्तार कर लिया।